Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है, सुप्रीम कोर्ट में ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के रिगार्डिंग जो हियरिंग होनी है वो सिक्स ऑफ जनवरी 22 को होनी है और इसी बीच government ने एक कमेटी तैयार की थी जिसमें ईडब्ल्यूएस की जो लिमिट है एट लाख रुपीज, उसको उस पर दोबारा से विचार करने को कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने भी ये जवाब मांगा था कि जो ये एट लाख रुपीज लिमिट तय की गई है वो किस पैमाने पर की है। तो कमेटी ने इसकी report तैयार कर ली है और ये 90 Pages की report है और ये जल्द ही सुप्रीम कोर्ट को सौंपी जाएगी। ये लाइव हिंदुस्तान का जो आप न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं इसमें क्लियर लिखा है, शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण के मानकों की समीक्षा के लिए बनाई गई तीन सदस्य कमेटी ने अपनी report तैयार कर ली है। 90 Pages की अपने इस report को कमेटी इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करेगी। तो ये कमेटी का जो गठन किया गया था वो 30 नवंबर को किया था, ये हम सब जानते हैं। इसमें आगे लिखा है, इस मामले की जानकारी रखने वाले लोगों के मुताबिक कमेटी ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो ईडब्ल्यूएस है उनके लिए निर्धारित 8 लाख रुपए की वार्षिक आय सीमा के मानदंड में किसी तरह के बदलाव की सिफारिश नहीं की है। कमेटी ने पाया कि नीट 2020 में ईडब्ल्यूएस कोटे का लाभ लिया है, उनके परिवार की सालाना आय 5 लाख से कम थी। कमेटी ने सरकार द्वारा निर्धारित 8 लाख रुपए की वार्षिक आय सीमा को लेकर गहन अध्ययन किया है और इस report में बताया गया है कि सरकार ने यह मानदंड क्यों तय किए हैं। मतलब कहने का ये है कि इसमें कुछ भी निष्कर्ष निकलने वाला नहीं है, कोई जो लिमिट है उसमें कोई चेंजिंग नहीं होगा। रिजर्वेशन जो government ने लागू कर रखा है 27% और 10%, उसमें भी कोई चेंजिंग नहीं होगा। मतलब कि जो ये एक महीने का टाइम निकला है इसमें इसका कोई नतीजा नहीं निकलने वाला है। एक महीने जो counseling डिले हुई है इसका कोई नतीजा नहीं निकलने वाला है। और अब ये सिक्स्थ ऑफ जनवरी को जब सुप्रीम कोर्ट में इस report को पेश किया जाएगा उसके बाद में ये counseling स्टार्ट हो जाएगी यूजी और पीजी की, ऐसा माना जा रहा है।
तो अभी वेट करते हैं हम सिक्स ऑफ दिसंबर 22 का, ताकि ये report जल्दी से जल्दी सबमिट हो, उसके बाद में counseling जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो। ये एक छोटा सा अपडेट था, मैंने सोचा आपके साथ में शेयर किया जाए। तो देखते हैं क्या होता है सिक्स ऑफ जनवरी 22 को, जो भी अपडेट होगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। जैसे ही counseling स्टार्ट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।